इस वीडियो में बात करने वाले लगकों बैक टू लगकों। अगर आपको इस वीडियो से कुछ आज नोलेज मिली हो तो थोड़ा सा हमारी घंटों की मैनत के लिए पलक जबकाने जितना सा टाइम निकाल के लाइक बटन को दबा देना प्लीज मेरी रिक्वेस्ट आप सभी के लिए वीडियो बनाने में काफी टाइम लगता है तो थोड सा अब पुराना हो चुका है ट्रंजेक्शन स्पीड वगेरा कोस्ट वगेरा इनकी सभी की जादा है और डॉच कोईं कंपेरिटिवली इनसे तोड़ा सा स्ट्रोंग है ठीक है तो हमारे जो प्रने पतोल जी है अब जिनको नहीं पता है प्रने पतोल जी के बारे में ये प पतलब टाटा कंसल्टेंसी में ये एक इंजिनियर है तो इन्होंने कल एक ट्वीट किया दा जैसा आप देख सकते हो डॉच इस ऑल्रडी 15 एक्स फास्टर देन बिटकोईन फी ड्रोप इस एजी टू अचीव ब्लॉक साइज इंक्रीज इस इजी टू अजीव और ब्लॉक साइस को इंक्रीज करना भी कोई बहुत बड़ी बहादूरी नहीं है और जो बेसिकली इनका मतलब था वो ब्लॉक्चेन ट्रालेमा सा था अब ब्लॉक्चेन ट्रालेमा जिनको नहीं पता है उनके थोड़ा सा में आपको समझा देना चाता हूं और जिनको पता है तो उनके ट्राइलेमा सभी के लिए अभी चैलेंज बना हुआ है जितने भी बड़े-बड़े डवलापर से वो चाहिए विटेलिक बुटेरी नो चाल्स होसकिन से नो ठीक है जो थर्ड जेनरेशन कोईं से प्रोजेक्ट से वो सभी इसी ब्लॉक्चेन ट्राइलेमा को सॉल्व करने की अभी कोशिश कर रहे है इसमें बैसिकली क्या होता है एक ब्लॉक्चेन नेटवर्क एक ही समय पर या तो स्केलेबल हो सकता है या फिर डीसेंटरलाइज हो सकता है या फिर सिक्योर हो सकता है एक समय पर ये तीनों चीज़े एक साथ नहीं हो सकती है तो इन्होंने यही दूसरा या तीसरा रिप्ला है प्रने पथोल जी के लिए हमारे इंडियन है तो ये काफी अच्छी बात है ठीक है तो उन्होंने एलाउन मस्क ने लिखा है ब्लॉक साइज और फ्रिक्वेंसी शुड्ड स्टेंटली इंक्रीज टू मेच ब्रोडली अवेलिवल बैंडविट ठीक है मतब कि ब्रोडली अवेलिवल बैंडविट से मेच करने के लिए ब्लॉक साइज और फ्रिक्वेंसी लगातार बढ़नी चाहिए एलाउन मस्का ये मानना है अब आप सभी को पता है ये से मुसी तरीके से जिस तरीके से उन्होंने पहले भी कहाता कि भाई री रोकेट्स को भी लॉंच कर दिया था ठीक है तो वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ था नासा के साइन्टिस्ट वगरा के लिए लेकिन उन्हें ये कर दिखाया तो अब देखते हैं इन फ्यूचर में क्या होता है अभी ये काफी एक अच्छी अपडेट है की एलान मस्क कर लिटरली डॉच के बारे में कुछ सोचते हैं और उसकी डवलप्मेंट पे कुछ ध्यानदे रहे है और जो भी उनके डवलपरस है माईशी लूमिन वगएरा जिनके बारे में हमने बहुत पहले भी वीडियोस में बात करी हुए बहुत बार बात करी ही है तो और मैं सिर्फ इतना से जानता हूँ देखो अभी जितने आम ट्रेडर से आप और हम जैसे जितने भी ट्रेडर से वो अभी डॉच को लेकर इसलिए शायद थोड़े से नेगिटिव हो जाते है विकोस डॉच की जो अलिमिटेट सप्लाय है और जो डॉच के वोलेट से अभी म कर देते हैं डॉच को सेल आउट भी कर देते हैं तो इसके बदले में एलॉच मस्क उनको एक्चुल में डॉलर में पे करेंगे ठीके तो यह ट्विट आया हुआ है इलॉच की तरफ से आप क्रोश चेक्ष भी कर ले ना तो अब देखते हैं कि हुपर भी इलॉच कुछ करत तो इस tweet के बाद में dodge की price में लगबग 10 से लेकर 15% के बीच में उचाल आया था वापस से इसकी price जैसा आप देख सकते हो लगबग 12% के आसपस गिर चुकी है और 16 रुपे के आसपस अभी इसकी price चल रही है trading volume थोड़ी से बड़ी थी लेकिन वापस से डाउन आ गई है 17% के आसपस अभी ये डाउन आ गई है और कल थोड़ी से बड़ी थी और market cap भी लगबग 0.69% डाउन आ चुका है ये चीज आप खुद भी चेक कर सकते हो कि भाई ये lowest price किती थी highest price किती थी all time high कितना गया था ठीक है तो बस मैं इतना सही कहूंगा कि अगर इन दो problems के उपर Elon Musk literally कुछ काम कर लेते हैं तो maybe जो आम ट्रेडर से उनका थोड़ा भरोसा डॉच को इनके उपर बनना स्टार्ट हो जाएगा वैसे तो Elon Musk अभी जो भी development वगएरा को उपर tweet कर रहे हैं वो transaction या पिर हम कह सकते payment से जुड़े होए concept पर है मतलब कि डॉच को इनको एक payment की जैसा करना चाहते हैं ठीक है तो यह तो होगे डॉच को इनको पर बात अब बात करते हैं Ethereum 2.0 के बारे में बात मेरे comment में आया था कि आप Ethereum के बारे में अब तक कुछ भी details हमें नहीं बताया हो तो प्लीज एक वीडियो तो कम सब्सक्राइब बना दो ठीक है तो आज हम Ethereum के उपर बात करने वाले फाइनली ठीक है तो भाई या राजकुमार जी वाइनली वीडियो बना रहा हूँ अभी आप प्राइज वगरा खुद चेक कर लेना देखो Bitcoin जी थी वो दुनिया की पहली cryptocurrency थी 2008 में यह launch होई थी और Bitcoin की कुछ कमिया थी जिससे ही solve करने के लिए कुछ और currency आई जिनको हम आज alternative currency बोलते हैं Bitcoin की वो alternative है मतलब की altcoins हम उनको कहते हैं अब Bitcoin की जो एक main problem थी उसमें क्या main problem थी एक तो transaction की speed थी मतलब की जो transaction थी वो delay हो जाती थी कई कई बार तो आपको एक एक घंटा लग जाता था transaction के लिए तो इसी problem को solve करने के लिए Bitcoin के अलावा फिर market में Ether भी आया, XRP भी आया, Ripple यह सब आये ठीक है altcoins लेकिन जो Ethereum के founders थे उनको Bitcoin की limited supply का जो concept था वो पसंद नहीं आता था इसलिए उन्होंने का आप सभी को पता है जो Ethereum के founders थे उसमें Charles Hoskinson भी थे जो कि आज Cardano के Cardano या ADA के founder भी है Vitalik Buterin भी उनके founder है तो उनको यह concept पसंद नहीं आया था तो उन्होंने का कि भाया हमारा यह जो coin होगा हमारी यह जो cryptocurrency होगी वो unlimited होगी ठीक है यानि कि इसकी जो supply है वो हर साल लगबग 18 million एther supply में aid होते रहेंगे अब Ethereum जब आया था उस समय तो यह perfect था उस समय क्या coding तो ठीक है और लगबग 15 से लेकर 30 transaction आराम से transaction हो जाते थे transaction speed भी उस समय काफी अच्छी थी cost भी उस समय क्या coding ठीक ठाक थी लेकिन अब जो क्या समय बदल गया है और Ethereum की यह कमिया बन गई है Ethereum की जो अभी वर्तमान या present की transaction speed है वो 15 transaction पर सेकंड से 30 transaction पर सेकंड तक की है जो की अभी के इसाब से थोड़ी कम है तो Ethereum based जितने भी tokens होते हैं उनका अगर आप transaction करोगे Ethereum की blockchain का use transaction में करते हो तो gas fees बहुत जादा आती है funda समझ में आ गया कि मतलब की जितने भी Ethereum based token है या फिर अगर आप Ethereum की blockchain को use करते हो transaction के लिए तो आपको ज़ादा cost देनी पड़ेगी तो अभी तक इसकी जो दो main highlighted problems है जो दो main problems है उसमें से एक तो transaction speed है और एक है transaction cost तो इन सभी problems को solve करने के लिए इन दो main problems को solve करने के लिए हटाने के लिए Ethereum 2.0 लाया जा रहा है मतलब की Ethereum का एक upgraded version अभी market में लाया जा रहा है अब वो कब आएगा date क्या है वो अभी किसी को clearly नहीं पता है बहुत सारे लोग आपको बता रहे होंगे कि साल या फिर थोड़े महीनों बाद या 2022 के first month में ऐसे वेसे लेकिन अभी तक कोई भी clearly date नहीं आई है बिकोस यह जो process होता है upgrade करने का वो बहुत लंबा चलता है अभी उसके उपर भी हम बात करने वाले है लेकिन एक छोटा सा doubt or आपका solve करने वाला हूं बिकोस काई लोग फिर मुझे मेरे चोटे बड़े भाई यह पूछेंगे कि यह कोई नया coin थोड़ी आएगा market में नया coin आ रहा है कि ethereum 2.0 नहाम का तब basically यह कोई नया coin नहीं आएगा जो आपके पास अभी ethereum है जो कि आपने अभी hold कर रहे हैं आपने store कर रहे हैं उसी को upgrade कर दिया जाएगा या तो फिर आप उसको swapping करके ethereum 2.0 में convert कर लोगे या फिर automatically convert हो जाएगा यह हो सकता है मैं भी इस पर भी कोई clearly कुछ आया नहीं है पहले बात करते है ethereum 2.0 के बारे में या 2.0 के बारे में यह आएगा तो इससे क्या होगा देखो अभी तक जो ethereum है वो proof of work पे काम कर रहा है मतलब कि ethereum को आप mine कर सकते हो लेकिन ethereum जो 2.0 आएगा 2.0 आएगा उसका जो concept होगा वो होगा proof of stake ठेक है इसके लावा जो transaction speed है वो बहुत जादा बढ़ा दी जाएगी अभी transaction कितनी है लगबग 30 transaction per second तक आप कर सकते हो लेकिन जब transaction speed बढ़ा दी 2.0 तक कर सकेगा इसके अलावा ethereum 2.0 के कई phases है जिसको अभी पूरा करने में बहुत शायद time लग सकता है 2022 में भी यह loan चो सकता है शायद इससे भी जादा time लगे 2023 तक आपको मिले because इसके कुछ phases है बहुत सारे phases है जिनको यह पूरा करेगा जो कि अभी मैं आपको screen पर भी दूँगा इन phases के पूरे complete होने के बाद ही यह ethereum 2.0 या 2.0 market में आएगा और फिर आपको यह शायद देखने को मिल सकता है या फिर आप फिर उसको store कर सकते हो या फिर hold कर सकते हो बेच सकते हो खरी सकते हो ठीक है तो अभी थोड़ा अच्छा समय लगेगा अभी थोड़ा स यह ethereum clear होगा फिर वो शायद अपने आपको ethereum clear नहीं कह पाएंगे इसके आने के बाद में ठीक है तो अभी कुलमिला के बाद यह ethereum two point आने वाला है बट कब आएगा यह इसके बारे में किसी को नहीं पता है तो हाल फिलाल जो आपके पास यह ethereum है आपके गल्ले में इसी को देख के खुश होते रहो इसे से आप trading करते रहो ठीक है तो वीडियो में ethereum 2.0 और जो dodge को इने उससे related हमने बाते करी तो वीडियो अगर आपको थोड़ा से भी पसंद आयो तो definitely वीडियो को लाइक करना है थोड़ा से उंगलियो को भी काम में ले लिया करो वीडियो को दे उनको भी देखना पड़ता है तो सभी के reply करना थोड़ा सब possible नहीं हो पाता ठीक है फिर भी जैसे टाइम मिलता है मैं बहुत से लोगों का reply कर देता हूं तो यही बात है कि वीडियो पसंद आया तो definitely वीडियो को लाइक करना है और कुछ लोग ये भी कमेंट करके बोलते क बहिया फेस रिवील कब करोगे तो समय आने दीजिए ठीक है पता लग जाएगा मैं भी कोन हूं मैं आपका बहिया कैसा दिखता हूं उनसी उसनसी थोड़ी ये चेहरे पर या फिर गोरा चिट्टा लड़का हूं आदमी हूं कोन हूं ठीक है तो फिलान इस वीडियो में इ बिलते हैं नहीं अपडेट के साथ तिल देन बाबाए